आज का प्रोजेक्ट है zebra crossing. सो इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे मोटर एक नंबर और दूसरा नंबर, और हमें चाहिए कुछ वाटर बोतल के प्लास्टिक कैप्स और पाइप। तो हम लोग ये सारा अरेंजमेंट करके ये बेल्ट बनाने के लिए हम लोग पेपर का यूज़ करेंगे और इधर में हम कोई मोटर नहीं लगाएंगे, इधर में हमारा ये फ्री व्हील रहेगा, जैसे कि यहाँ पे ये फ्री व्हील है। इस व्हील को बनाने के लिए हम लोग कॉपर का वायर यूज़ कर रहे हैं, जिसमें हम लोग यहाँ पे इसको लगा देंगे और ताकि ये फिक्स हो जाए ये पार्ट और इस पर रोल करें। और यहाँ पर हम लोग लगाएंगे एक servomotor जो कि flap barrier का काम करेगा। तो चलिए हम लोग आगे प्रोजेक्ट को बढ़ाते हैं और देखेंगे कि कैसे ये zebra crossing काम करता है। अगर आपको ये प्रोजेक्ट अच्छा लगेगा तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। ये यहाँ से आपकी व्हीकल जो है मूव करती है, तो ये पार्ट जो है व्हीकल को स्टॉप करने के लिए इंडिकेट करेगा और वो red light देख करके सभी को रुक जाना है जो भी व्हीकल है। जब रेड लाइट ऑन होगी तो सिर्फ यहाँ से आदमी लोग उस रोड को क्रॉस करके जा सकते हैं। तो ये प्रोजेक्ट को हम ऑन करते हैं। इसमें बनाने के लिए हमने Arduino यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं Arduino और एक transistor यूज़ किया हुआ है ताकि हम इस मोटर को चला सकें, क्योंकि मोटर चलाते समय ज़्यादा करंट खींचती है तो आपका Arduino से आप डायरेक्ट चलाएंगे तो Arduino बर्न हो जाएगा। बट किसी भी YouTube चैनल में ऐसा नहीं बताया हुआ है, क्योंकि मैं एक टेक्निकल एक्सपर्ट हूँ तो मैं आपको ऐसा बता रहा हूँ। तो चलिए हम लोग मोटर को ऑन करते हैं, यहाँ से सप्लाई को ऑन कर देते हैं। सप्लाई हमने ऑन कर दिया। अभी देखिए इसका फंक्शन कैसा होता है, आप देख करके फंक्शन समझ जाएंगे। यहाँ पर हमने स्टॉपर और लाइट के बीच में थोड़ा सा डिले दिया हुआ है। पहले लाइट ऑन होती है, बाद में स्टॉपर ऑन होता है, बिकॉज अगर गाड़ी, कोई गाड़ी व्हीकल आ रहा है, फास्ट आ रहा है और हमने स्टॉपर तुरंत लगा दिया और लाइट ऑन कर दिया तो व्हीकल इससे स्टॉपर से लड़ सकता है। इसलिए हम पहले लाइट लगा दे रहे हैं ताकि व्हीकल अपने को सावधान हो जाए और स्टॉप करने की कंडीशन में आ जाए और ये स्टॉपर से जाके टकराए ना। तो इस तरीके से वो लोग इसे टकराएंगे नहीं, इसलिए इसमें थोड़ा सा डिले दिया हुआ है। और इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये servomotor यूज़ किया हुआ है, जो स्टॉपर, जिसको, जिसकी वजह से वो स्टॉपर चलता है। तो कैसा लगा आप लोग को ये प्रोजेक्ट, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।